जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। प्यारे बच्चों, आप सभी का आपके अपने परिवार The Leader Defence Factory पर स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। आप सभी बच्चों ने army GD, clerk, tech, SKT, tradesman, army military police सभी के फॉर्म भर दिए हैं। बहुत ही लंबे समय से आप लोगों को इंतजार था और इस इंतजार का जो समाप्ति है वो अब पूरी तरह से हो चुकी है, क्योंकि अब आपके फॉर्म भरने भी कहीं ना कहीं समाप्त हो चुके हैं। बस समय है कुछ कर गुजरने का, समय है कुछ अपने आप में कुछ इतनी मजबूती के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने का, जो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने में कारगर साबित होगा। प्यारे बच्चों, अगर मैं बात करूं, आज मैं आपको इस वीडियो में आर्मी जीडी में क्या एज लिमिट होती है, फिजिकल प्रोसेस क्या होती है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। सबसे पहले अगर मैं आर्मी जीडी की बात करूं तो सभी को पता है कि आर्मी जीडी में आपकी दो वैकेंसी होती है। जीडी में भी दो वैकेंसी, एक तो आर्मी जीडी और एक आपका आर्मी मिलिट्री पुलिस जो गर्ल्स के लिए होता है। जीडी की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि आखिर जीडी में आपका क्या-क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहली चीज, अगर आप टेंथ पास हैं और 45% मार्क्स हैं और हर सब्जेक्ट में 33% मार्क्स हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। प्यारे बच्चों, इसके बाद अगर हम फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो फिजिकल स्टैंडर्ड में जीडी में जो आपकी हाइट है वो एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर और 77 सेंटीमीटर आपका चेस्ट प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन। याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। जिन बच्चों को हाइट को लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है वो इस चीज को याद रखेंगे। इसके बाद अगर आप देखें तो यहां पर जो एक्स सर्विसमैन, इसके अलावा स्पोर्ट्समैन और उन सभी के, अ, बच-, जो एक्स सर्विसमैन के बच्चे हैं, स्पोर्ट्समैन है नेशनल, स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, उन्हें 2 सेंटीमीटर हाइट में और 3 सेंटीमीटर उन्हें चेस्ट में छूट मिलती है। इसके अलावा प्यारे बच्चों, वेट में भी आपको 5 केजी की, 5 केजी की आपको छूट मिलती है। अगर आप यहां पर देखें तो इन्होंने फिर लद्दाख हो, गोरखा हो और अंडमान निकोबार हो, उन सभी के लिए भी हाइट और वेट और चेस्ट में कहीं ना कहीं हाइट और वेट में छूट है, चेस्ट आपका सेम टू सेम रहता है। अच्छा, दूसरा अगर आप बात करें यहां पर, अगर जीडी में आप बात करेंगे तो जीडी में जो बच्चे एक्स सर्विसमैन या स्पोर्ट्स पर्सन या फिर एनसीसी होल्डर हैं, उन सभी को भी 20 नंबर, 15 नंबर, 10 नंबर इस तरह से छूट मिलती है। याद रखना, ये छूट आपको रिटन एग्जाम में नहीं बल्कि जब फाइनल कट ऑफ आपका बनता है तब मिलती है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। तो जो भी बच्चे जीडी की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है। सबसे ज्यादा वैकेंसी अगर किसी में होती है तो वो प्यारे बच्चों आपकी जीडी में होती है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। इसके अलावा आप अगर फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो पांच मिनट तीस सेकंड में अगर आप, आप रनिंग करते हैं तो जीडी में साठ नंबर, पांच मिनट इकतीस सेकंड से पांच मिनट पैंतालीस सेकंड तो अड़तालीस नंबर, दस पुलअप पे चालीस नंबर, नौ पर तैंतीस, आठ पर सत्ताईस, सात पे इक्कीस, छह पर सोलह और छह से ज्यादा आपका रहता है तो आप इसमें डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप तैयारी करते रहें, मेहनत करते रहें। मैंने जीडी का आपको पूरा प्रोसेस बता दिया, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल एज लिमिट से लेकर आपका क्या फिजिकल स्टैंडर्ड है, आपको क्या छूट मिलने वाली है अगर आप एनसीसी या फिर नेशनल स्पोर्ट्समैन या स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपने रिप्रेजेंट किया है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाएं सो that उन सभी को भी जानकारी मिल पाए। अगर आपका भी सपना है आर्मी में जाने का, अगर आपका भी सपना है GD army GD clerk tech SKT की तैयारी करने का, तो आप सभी के लिए The Leader Defence Factory की पूरी टीम जबरदस्त तरीके से लगी हुई है। आप सभी जुड़ सकते हैं। फ्री पीडीएफ के लिए The Leader Education app download करें प्ले स्टोर से। फिर से आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान राम आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां लाएं, ऐसा मेरा आप सभी के लिए बेस्ट मैसेज है। Thank you very much. मैं सत्यदेव सिंह आज के लिए इतना ही। सभी को जय हिंद, जय Bharat. Thank you very much.